किसान भाई के पास पूंजी नहीं है, स्वाभाविक सी बात है, जहाँ किसान शब्द आ जाता है वहाँ पर पैसा नहीं होता, वहाँ पर हम देखते हैं कि कहीं ना कहीं हम गुजारे के लायक ही हमने खेत में फसल पैदा कर पाते हैं, चाहे वो छोटा किसान है या वो बड़ा किसान है।
जय जवान जय किसान। दोस्तों, SANDHU AGROFARM के यूट्यूब चैनल पर मैं डॉक्टर राजवीर सिंह संधू आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम आए हैं Karnal में rohit bhai के फार्म पर, जो पिछले 5 साल से देसी बर्ड पर काम कर रहे हैं। इन्होंने 200 बर्ड से अपना फार्म शुरू किया था और आज इनके पास 12,000 मदर बर्ड हैं और इनकी अपनी हैचरी है, जिससे ये 2 लाख बर्ड हर महीने निकाल कर बेचते हैं। तो आइए जानते हैं इनका ये 5 साल का कामयाब सफ़र कैसा रहा। तो rohit bhai, सबसे पहले आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel SANDHU AGROFARM पर।
धन्यवाद जी, धन्यवाद जी।
सबसे पहले आप हमारे दर्शकों को अपना परिचय दीजिए।
जी नमस्कार साथियों, मेरा नाम रोहित है और मैं Karnal Haryana से बिलोंग करता हूं और अभी मैं desi murgi palan का व्यवसाय कर रहा हूं और इसे करते हुए मुझे लग तकरीबन 5 साल हो चुके हैं।
कितने बर्ड से स्टार्ट किया था आपने अपना फार्म?
देखिए संधू साहब, मैं आपके किसान भाइयों की जानकारी के लिए बता दूं, मैंने आज से तकरीबन 4 साल पहले 200 बर्ड से ये सफ़र शुरू किया था और जिसमें मैंने देसी ब्रीड को चुना था। देसी ब्रीड का मैंने काम शुरू किया था और आज इसे बढ़ाते बढ़ाते आप सब भाइयों की आशीर्वाद से, दुआओं से लगभग 12,000 मुर्गियों तक का फार्म मेरे पास है अभी।
आपके मन में ये विचार कहाँ से आया desi poultry करने का?
देखिए, क्योंकि स्वाभाविक सी बात है सर कि हम फार्मर हैं, किसान हैं, तो फार्मिंग के साथ साथ जो हम अपनी परंपरागत तरीके से खेती कर रहे हैं, हम गेहूं की खेती करते हैं, हम धान की खेती करते हैं, गन्ने की करते हैं, सब्जी की करते हैं, इसके साथ साथ हमें एक सहायक व्यवसाय के तौर पर कुछ ना कुछ काम ज़रूर करना चाहिए। तो मेरे मन में विचार आया कि कोई किसान पशुपालन करता है, कोई बकरी पालन करता है, कोई मत्स्य पालन करता है, मछली पालन करता है, तो मेरे मन में पोल्ट्री को लेकर थोड़ा सा था कि मैं पोल्ट्री को लेकर करूँगा और इसीलिए मैंने desi murgi palan को चुना, ना कि ब्रॉयलर को। और desi murgi palan का चुनने का कारण ये था कि मैंने अपने आसपास के जो ब्रॉयलर के फार्म देखे, वो मैंने उनको देखा चलते हुए, वो पिछले काफ़ी वर्षों से कर रहे थे, तो या तो वो फार्म खाली पड़े थे लगभग, या तो वो लोग बर्बाद ही हो चुके थे, क्योंकि ब्रॉयलर को लेकर जो सबसे बड़ी जो कारण रहता है, किसान भाइयों को आपके चैनल के माध्यम से बताना चाहूँगा कि फीड के रेट से लेकर चूजे के रेट से लेकर फाइनल माल के रेट तक किसान के हाथ में कुछ भी नहीं होता। इसलिए ब्रॉयलर की फार्मिंग ना करके मैंने desi murgi palan को चुना।
जी, आप अच्छे पढ़े लिखे हैं, क्या क्वालिफिकेशन है आपकी, हमारे दर्शकों को बताइए।
जी जी, मैं एम एस सी ए जी हूँ और मैं आपको बताना चाहूँगा सबसे बड़ी बात कि जो एग्रीकल्चर के साथ जो हमने पढ़ाई लिखाई की, इसके बाद हमने जो इसको व्यवसाय को चुना, खेती बाड़ी में ही आने को चुना। मेरी जॉब भी लग चुकी थी, लेकिन उसे छोड़ने के बाद मैंने अच्छे सैलरी स्केल को छोड़ने के बाद इस काम को चुना और इस काम में ही हमने अपना हंड्रेड परसेंट दिया, अपनी पूरी मेहनत दी। उसके बाद हमने इसका हर कंसेप्ट, जैसे हम देखते हैं कि मुर्गी पालन व्यवसाय में सबसे बड़ी बात आती है फीड की। हमने फीड खुद का बनाना शुरू किया, हमने चूजा खुद का निकालना शुरू किया, हमने खुद का ही मुर्गी पालन का व्यवसाय जो है अच्छे से बढ़ाया, उसकी ब्रीड्स बढ़ाई। और सबसे बड़ी बात, अच्छी ब्रीड को, अच्छे ब्रीड को मतलब कहने का क्या है कि अभी तक जो desi murgi palan था या तो वो बैकयार्ड फार्मिंग तक ही सीमित था, कोई 100-200 मुर्गी पालन करता था। लेकिन फार्म के अंदर अगर हम बात करते हैं 5000 मुर्गी डाल देना या 10000 मुर्गी डाल देना देसी, वो काम किसान नहीं कर रहे थे। तो हमारे इस काम में आने के बाद हमें देखकर लोगों ने शुरू किया, कुछ हमने लोगों को देखकर इस काम को शुरू किया। तो इस तरह से हमने इस सफ़र को आगे बढ़ाया और आज हम इस सफ़र को यहाँ तक लेकर आए हैं। आज हम हर महीने अपने यहाँ से लाखों के हिसाब से चिक्स भी निकालते हैं, सेल भी करते हैं, इसके साथ साथ अपना पालन भी करते हैं।
जब आपने 200 बर्ड से शुरू किया था तब कितना बड़ा फार्म था और कितना इन्वेस्ट किया था आप?
जी जी देखिए, ये बहुत बढ़िया सवाल है। किसान भाई के पास पूंजी नहीं है, स्वाभाविक सी बात है। जहाँ किसान शब्द आ जाता है वहाँ पर पैसा नहीं होता, वहाँ पर हम देखते हैं कि कहीं ना कहीं हम गुजारे के लायक ही हमने खेत में फसल पैदा कर पाते हैं, चाहे वो छोटा किसान है या वो बड़ा किसान है। बड़ा किसान है तो बड़े खर्चे। तो जब मैंने शुरुआत की थी, 200 मुर्गी से शुरुआत की थी मैंने, मैंने कुल 15 से 20 हज़ार रुपये से इस बिज़नेस की शुरुआत की थी। हमारे पास जो पुराना एक बड़ा पड़ा था पशुओं का, वहाँ से इसकी शुरुआत की थी और उसके अंदर ही हमने चूजा डाला। चूजा डालने के बाद उसको हमने फीड वगैरह देना शुरू किया, कुछ लोकल गांव में उसे माल को सेल करना शुरू किया। तो वहाँ से मुझे हौसला मिला क्यों ना इस काम को आगे बढ़ाया जाए।
अभी आपके पास जो बर्ड हैं, कौन-कौन सी ब्रीड हैं अभी आपके पास में?
जी डॉक्टर साहब, अभी हम सिर्फ कंट्री चिकन ब्रीड में ही काम कर रहे हैं, जिसमें हम अभी जो है एफ एफ जी देसी बर्ड जो आता है, जो बहुत फास्ट ग्रोथ वाली मुर्गी होती है, उस पर काम कर रहे हैं।
जी।
उसके अलावा हम कड़कनाथ पे काम कर रहे हैं, उसके बाद हम आर ई आर पे भी काम कर रहे हैं। तो इन तीनों ब्रीड्स के ऊपर हम काम कर रहे हैं।
आजकल फ्री रेंज पोल्ट्री का भी चलन है, आप इसको किस रूप में देखते हैं?
जी। देखिए, फ्री रेंज पोल्ट्री एक बहुत अच्छा विकल्प है किसान के लिए। फ्री रेंज पोल्ट्री को मैं ऐसे देखता हूँ सर, अभी हम जिक्रा कर रहे थे कि हम मुर्गी को रोक सकते हैं, देसी मुर्गी को। ब्रॉयलर को बेचने के लिए आपके पास 40 से 45 दिन का टाइम है, तो इसको बेचने के लिए आपके पास एक लंबा समय है। आप इसे जो है 2 महीने में भी सेल कर सकते हैं, आप इसे 6 महीने में भी सेल कर सकते हैं। इस दौरान फ्री रेंज का जो टॉपिक है, फ्री रेंज जैसे आपने कहा, ये जो शब्द है सर, आपके पास मान लेते हैं कि आपने अपने खेत के, अपने फार्म के चारों तरफ एक जो है बाउंड्री कर दी, उसे हम फ्री रेंज फार्मिंग बोलते हैं।
जी।
उसमें क्या होता है, आप अपनी मुर्गी की फीड का खर्चा कम कर सकते हैं, आपकी मुर्गी में बीमारी कम आएगी उससे। इसके अलावा फ्री रेंज फार्मिंग का एक और जो सबसे बड़ा बेनिफिट है, कई बार फार्मर की पॉकेट में पैसा नहीं है फीड खिलाने के लिए, तो कुछ टाइम के लिए वो उसे रोक सकता है। जैसे कि हरे चारे के साथ बाज़ार में जब सब्जी सब्जी सस्ती हो जाती है, कभी खीरा सस्ता हो गया, कभी टमाटर सस्ता हो गया, उसके साथ तो बर्ड की आप फीड भी कम कर सकते हैं। और इसके साथ साथ फ्री रेंज फार्मिंग में मैं ये आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप इसे बैकयार्ड फार्मिंग के बड़े प्रारूप की तरह देखें, जैसे पहले हमारे जो कभी बड़े बुजुर्ग छोटे छोटे दबड़े बना के रखते थे मुर्गियों के, कई सौ पचास मुर्गी का, उसी चीज़ को आज हम जब बड़े स्वरूप में लेकर आते हैं तो उसे हम फ्री रेंज फार्मिंग बोलते हैं। तो वो फार्मर के लिए काफ़ी बेनिफिशियरी है, ख़ासतौर पे उन फार्मर्स के लिए जहाँ पर ज़मीन की वैल्यू बहुत कम है या जहाँ पर कोई फसल ठीक से नहीं हो पाती है। हमारे यहाँ पर राजस्थान के कुछ इलाके ऐसे हैं, या हम देखते हैं उड़ीसा के कुछ इलाके ऐसे हैं, या आपके आसपास में काफ़ी जगह ऐसी होती है जहाँ पर फसल ठीक से नहीं हो रही है, तो फ्री रेंज फार्मिंग वहाँ के लिए एक बेनिफिशियली बहुत अच्छा किसान के लिए रहेगा।
आपने 200 बर्ड से शुरू किया और आज आपके पास में 12,000 देसी बर्ड हैं और आपके पास हैचरी भी है।
जी। जी। जी।
कितनी कैपेसिटी की हैचरी है और अपने जो आपका मदर फ्लॉक है उसका आप किस तरह से यूज करते हैं अपनी हैचरी पे?
जी। जी देखिए डॉक्टर साहब, मैंने जब शुरुआत की थी, थोड़े से शुरुआत करके जो मैं यहाँ तक पहुँचा हूँ, तो आज मेरे पास लगभग जो पेरेंट बर्ड है वो बारह हज़ार के आसपास है, जिसे पेरेंट बर्ड हम इसलिए बोल देते हैं जिसके अंडे से हम चूजा निकालते हैं।
जी।
मुर्गी का नेचर है अंडा देने का, लेकिन वो अंडा आप खाने में यूज़ कर रहे हैं या उसका चूजा निकाल रहे हैं, दोनों में बहुत फ़र्क है। दोनों के अंदर एनर्जी क्या है, वैल्यू क्या है, उस चीज़ का बहुत फ़र्क है। क्योंकि चूजा आप निकालते हैं तो ये बात जब आप फार्म में डालते हैं, उस चूजे का ग्रोथ रेशो क्या है, एफसीआर क्या है, वो सब चीज़ें कैलकुलेट की जाती हैं। तो हमारे पास ये जो है बर्ड है, इसका हम कुछ जो चिक्स हैं निकाल कर सेल करते हैं और लगभग महीने की हमारी दो लाख से ज़्यादा चिक्स की कैपेसिटी है अभी निकालने की, जो हम सेल कर रहे हैं फ़िलहाल, जिसके अंदर डबल एफ जी जो सबसे ज़्यादा रहता है लगभग डेढ़ लाख के आसपास, इसके बाद आर आई आर, उसके बाद जो है आपका कड़कनाथ, ये तीनों ब्रीड्स हम देते हैं, फुल वैक्सीन करके देते हैं। लगभग दो लाख चूजा हम हर महीने जो है सेल करते हैं।
जैसा मैं समझ पा रहा हूँ कि डबल एफ जी जो है सबसे पॉपुलर ब्रीड है देसी बर्ड में, तो आप इसकी मार्केटिंग कैसे करते हैं?
जी। जी। हाँ देखिए सर, मार्केटिंग के लिए मैं आपको एक बात बताऊं, जो आप इसे दो तरीके से कर सकते हैं। देखिए, अगर आप छोटे स्केल पर कर रहे हैं तो मार्केटिंग के लिए आपको इसकी इतनी ज़्यादा चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। आपने सौ, दो सौ, पाँच सौ बर्ड रखा है, वो आसानी से आपका लोकल में दो, चार, पाँच, दस पीस करके बिकता रहता है। किसान को एक रोज़ की आमदनी हो जाती है, एक किसान का फ्लो बना रहता है। और अगर आप उसे रोक भी लेते हैं तो सर्दी में वो अंडे पे आ जाती है और अंडा आपका अच्छे रेट में बिक जाता है। और अगर हम बात करते हैं बड़े स्केल पे, तो उसके लिए सर सब जगह अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग तरीके की मंडियां हैं। ये चूजा हमारा पंद्रह दिन से बिकना शुरू हो जाता है। आप देखते होंगे जो फेरी वाले होते हैं, जो मतलब आप देखते हैं मोटरसाइकिल पर या साइकिल पर पीछे पिंजरा बनाकर जो है उसमें चलते हैं और उसकी सेल करते हैं मार्केट में।
और दूसरा आपके पास तरीका है, पंद्रह दिन के बाद आप इसे जितना जैसे जैसे बड़ा होता जाएगा आपको वैल्यू उसकी बर्ड की बढ़ती जाएगी, ठीक है।
जी।
फिर हम इसके बाद मंडी पे आ जाते हैं। इसकी मंडी भी लगभग अब हर जगह पर है। देखिए हाँ, ऐसा नहीं है कि आपका बहुत बड़े स्केल पे आपका बिकता है, लेकिन अगर आप पाँच चार हज़ार बर्ड डालते हैं तो सेल करने में कोई खासी मुश्किल नहीं है। आपके जैसे हमारे यहाँ पर लोकल में दिल्ली गाजीपुर मंडी है, देहरादून में भी बिकता है। आपके अलावा हम नॉर्थ इंडिया की तो हम बात कर रहे हैं तो कुछ जम्मू में जाता है, श्रीनगर जाता है, अभी राजस्थान में वात में भी इसकी काफ़ी मंडियाँ हैं, Haryana में भी हैं। इसके अलावा आप देखते हैं कि जो बड़ा बर्ड है, जो हम बात करते हैं सेल करने की, तो साउथ में इसका ज़्यादा कल्चर है, साउथ में काफ़ी अच्छे स्केल पे सेल होता है। तो बेचने के मामले में डबल एफ जी को कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, कड़कनाथ की मुर्गी है तो आपको उसे अपने तरीके से मैनेज करना है कि आप उसे सेल कहाँ करेंगे। ऐसा नहीं है कि आपने कड़कनाथ डाल दिया तो उसके लिए आप कहेंगे जी आपने तो मंडी का बताया था, तो कड़कनाथ के लिए आप अपने एंड से देखेंगे। बाकी आर ई आर तो है ही अंडे के लिए। आर ई आर भी डालने से पहले आप ये देख लें कि आप वहाँ पर क्या देसी अंडा बेच पाएंगे या नहीं बेच पाएंगे, तो ये सब बातें डिपेंड करती हैं।
आज आपके पास बारह हज़ार पेरेंट बर्ड हैं और आपकी हैचरी है।
जी जी
साल भर का टर्नओवर क्या है, इस बारे में आप हमारे दर्शकों को बताइए।
हाँ, देखिए डॉक्टर साहब, ये जो सवाल आपने किया है टर्नओवर का, तो टर्नओवर सर अभी जैसे हमारा कंटिन्यू बढ़ रहा है। देखिए ये इसमें टर्नओवर में कई चीज़ें मैटर करती हैं। आपके फीड के रेट क्या आ रहे हैं, आपकी प्रोडक्शन क्या आ रही है, आपके बर्ड की हैचेबिलिटी क्या आ रही है, ये सब ये सब चीज़ें जो है उसमें मैटर करती हैं। तो अमूमन दो लाख चूजा हमारा हर महीने जो है हम जैसे बता रहे हैं, तो लगभग मानकर चलें कि आपका तीस से चालीस लाख रुपए का हर महीने का जैसे हम इस टाइम जो है चिक्स निकाल कर सेल कर रहे हैं। अब उसमें तीस से चालीस लाख रुपए में हम उसमें फीड का खर्चा भी निकालेंगे, उसमें अपने हैचरी के, फार्म के, लेबर के, है ना, आपके बिजली के, इन सब खर्चों को निकालें तो इन सब चीज़ों को निकालते हुए आप मोटा मोटा जो है कि आप एक अच्छी आमदनी यहाँ से ले पा रहे हैं। देखो मैं वो खुल के ऐसा नहीं बता पाऊँगा कि कितना है, लेकिन यह कि, कि कंटिन्यू उसकी ग्रोथ बढ़ रही है और किसान भाई चाहे तो इसे आगे बढ़ा सकता है, अपने स्केल पर छोटे से लेकर बड़े स्तर पर जा सकता है।
दर्शकों, यहाँ मैं आपसे कुछ कहना चाहूँगा। जैसा कि रोहित भाई ने पाँच साल पहले 200 बर्ड से शुरू किया था और आज इनके पास 12,000 बर्ड हैं और इनकी अपनी हैचरी है। आप इनको एक आइकन के तौर पे, एक आइडल के तौर पे ले सकते हैं, लेकिन आपके यहाँ पे आपकी मार्केट कैसी है इस बारे में सर्च करें अच्छी तरह से। आप चाहें तो इनके यहाँ पे आ सकते हैं, देख सकते हैं इनके सिस्टम को। और ये आपको चिक्स प्रोवाइड कराते हैं, हर महीने इनके यहाँ हैच होता है। इन्होंने यहाँ पर रहने की भी व्यवस्था की हुई है। यदि आप आके इनके यहाँ देखना चाहें, यहाँ से चिक्स लेना चाहें तो आपका बहुत बहुत स्वागत है इनके यहाँ पर। तो ये थे हमारे साथ में रोहित भाई, जिन्होंने आपको desi poultry और हैचरी के बारे में इतनी अच्छी जानकारी दी। यदि आपको इनके द्वारा दी गई जानकारी और हमारे द्वारा की गई कोशिश अच्छी लगी हो तो हमारी वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा share करें। मिलते हैं जल्दी एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय जवान जय किसान।
जय जवान जय किसान।